दोस्तों, अगर आपके Gudhal ke paudhe mein इस प्रकार से फूल नहीं आ रहे हैं, देखिए जैसे मेरे पौधे में आए हैं ये ये पौधा जो है मैंने गमले में लगा रखा। अगर आपके पौधे में अगर फूल नहीं आ रहे तो आप इस चीज़ का प्रयोग करेंगे और हर तीसरे चौथे दिन अगर इस चीज़ का प्रयोग आप अपने पौधे में करेंगे तो आपके गुड़हल के पौधे में हमेशा इस प्रकार से फूल खिले रहेंगे। तो ये चीज़ क्या है और इसका प्रयोग कैसे करना है पौधे में, जिससे कि इसमें ग्रोथ अच्छी हो और इसमें जो फ्लावरिंग हो वो भी बढ़िया हो। तो ये चीज़ के बारे में आपको मैं सब बताऊंगा वीडियो में। उससे पहले जो मेरे चैनल में नए जुड़े हैं सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन के आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली जो वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच सके। गुड़हल का पौधा जो होता है सब अपने घर में लगाते हैं और गुड़हल का पौधा हर किसी के घर में आपको मिल जाएगा। gudhal ke paudhe की एक ख़ास बात होती है, इसमें जो फ्लावरिंग होती है ये बारह महीने होती है। सिर्फ जो एक जब पाला गिरता है तो उस समय जो है इसकी ग्रोथ रुक जाती है और इसमें जो है फ्लावरिंग नहीं हो पाती है। तो इसलिए गुड़हल का पौधा हर किसी के घर में होता है क्योंकि इसमें फ्लावरिंग हमेशा रहती है। लेकिन gudhal ke paudhe mein एक चीज़ दिक्कत ये आती है, जैसे पौधे की कलियाँ खिलनी है, इसमें जो है मिलीबग वगैरह लग जाते हैं, जिससे कि ये कलियाँ इस तरीके से गिर जाती हैं। आपकी जो फूल है ये पूरा खिल नहीं पाता है, उससे पहले ही ये जो कलियाँ हैं ये इस तरीके से गिर जाती हैं। और इसमें जो है जो फंगस है, फंगस भी लग जाता है पौधे की जड़ में, जिससे कि इसकी ग्रोथ भी रुक जाती है, उसमें फ्लावरिंग अच्छी नहीं हो पाती है। तो आज मैं जो आपको चीज़ बता रहा हूँ जिससे कि इसमें अच्छी फ्लावरिंग होगी और आपके पौधे में जो फूल है वो अच्छे खिलेंगे और साइज़ भी उनका सही रहेगा। उसके लिए आपने सबसे पहले ये लेना है। देखिए ये चीज़ क्या है, आपको मार्केट से जो हींग होती है, हींग जो हम दाल वगैरह छौंका लगाने में यूज करते हैं, तड़का लगाते हैं जो, उस चीज़ में यूज करते हैं, ये अपने लिए भी फ़ायदेमंद होती है और ये पौधों के लिए भी फ़ायदेमंद होती है। आप हींग हींग का जो टुकड़ा है, जो बड़े टुकड़े आते हैं, वो आपको पंसारी की दुकान में कहीं भी मिल जाएंगे। इस प्रकार से बड़े टुकड़े आते हैं। और एक तो आता है हींग का डब्बी, जिसमें जो पिसी हुई हींग हींग होती है वो यूज़ नहीं करनी है। आपने जो बड़े टुकड़े जो हींग के आ, आते हैं उसको यूज़ करना है। आपने क्या करना है, ये हींग का एक देखिए इतना टुकड़ा है, जैसे देखिए इसको आपने इमाम जस्ते में कूट लेना है, इसको बिल्कुल बारीक बना देना है कूट के। उसके बाद आपने पानी लेना है, कम से कम एक लीटर पानी लीजिए आप। मैंने पहले से बना के रखा है, देखिए इसमें मैंने भिगाया था, आ, तो ये तैयार है। तो मैं इस प्रकार से इनको पौधों में अपने यूज करते रहता हूँ। जो मिलीबग होती हैं वो पौधे को बिल्कुल जो कलियाँ होती हैं उसको ख़राब कर देती हैं, तो उसके लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये एक लिक्विड पेस्टिसाइड भी है और लिक्विड जो है फर्टिलाइज़र भी है। तो आप एक लीटर बाल्टी लेंगे, उसमें जो आपने हींग जो आ, पीसी हुई है, जो कूट के रख रही है इमाम जस्ते में या किसी भी चीज़ से आप पीस के रखते हैं, वो चुटकी भर हींग आपने जो रख रही, उसमें आप जो पानी है उसमें आप थोड़ी सी जो है चाय पत्ती मिला देंगे। चाय पत्ती जो हम यूज़ करते हैं उसके बाद फेंक देते हैं, उसको फेंकना नहीं है। आपने देखिए इस प्रकार से एक मुट्ठी चाय पत्ती इसी पानी में ऐसे मिला देनी है। और इसमें जो हींग जो हमने पीस रखा उसको आपने इस तरीके से ऐसे भिगाकर इसी में मिला देना है, पानी में इस तरीके से मिला देना है। उसके बाद इसको जो है आपने तीन दिन तक इसको इस कोई भी कॉटन या कोई भी कपड़े से आपने इसको ऐसे ढक के रखना है। एक लीटर पानी में और एक चुटकी हींग और एक मुट्ठी चाय पत्ती जो हम यूज़ करती करते हैं उसके बाद उसको फेंक देते हैं। तो आपने उसको धोकर छान के सुखा के उसके बाद रखना है। इस तरीके से इसको बांध देंगे और तीन दिन इसको ऐसे ही रहने देंगे। तीन दिन बाद जो लिक्विड मिलेगा बनेगा इसका, उसको आपने छान के अपने पौधों में एक बाल्टी जब आप पानी यूज़ करते हैं, एक बाल्टी यानी दस पंद्रह लीटर, उसमें जो एक लीटर ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र और ये लिक्विड पेस्टिसाइड जो बनेगा इसको आपने छान के रखना है। उसके बाद आप इसमें पौधे में अपने स्प्रे भी कर सकते हैं और इस पौधे की जो मिट्टी है उसमें जितना आप पानी देते हैं उस प्रकार से इसमें पानी डाल देंगे। हींग में क्या होता है, हींग में कई प्रकार के जो हैं जो बैक्टीरिया ख़त्म करने के जो पौधों में जो बैक्टीरिया वगैरह जो लगते हैं या कोई कीड़े वगैरह लगते हैं वो नहीं लगेंगे। आप उस स्प्रे को आप जो बनाएंगे स्प्रे, उससे आप इसमें अपनी जो पौधे की जो कलियां हैं उसमें भी स्प्रे कर सकते हैं। कलियों में जो मिलीबग लगते हैं उससे मिलीबग सब हट जाएंगे। हर तीसरे चौथे दिन आप इसका यूज करेंगे तो इस प्रकार से आपके भी पौधे में जो है अच्छी फूल खिल जाएंगे और आपका पौधा ग्रोथ करेगा अच्छी। तो इस प्रकार से आप गुड़हल के पौधे की देखभाल कर सकते हैं और इसमें कोई फर्टिलाइज़र ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। आपने अगर गोबर की खाद डाल दी है तो वही बहुत पर्याप्त है। और बाकी जो मैं ये बता रहा हूँ फंगीसाइड और जो ये पेस्टिसाइड जो बनाया रखा है, आप इसको यूज करेंगे अपने पौधे में तो आपका पौधा ग्रोथ अच्छी करेगा। इसमें मिलीबग और अन्य प्रकार के जो कीड़े चींटियाँ वगैरह जो लगती हैं वो नहीं लग पाएंगी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस प्रकार से आप भी अपने बागवानी करते रहें और अच्छे अच्छे फूल अपने गार्डन में खिलाते रहें। धन्यवाद।